घेलो फ्रेंड्स विल्कम बैक तो आउर यूटूब चैनल देवी मूर्तिकला केंदर देवी मूर्तिकला केंदर में आपका स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपके कमेंट के जबाब देने वाले हैं जहां पे आप कई सारे कमेंट करके कई लोगों ने हमसे ये पूछा है कि मूर्ती के बैग्राउंड में परदा कैसे लगा जाता है तो यह वीडियो में complete process परदा लगाने का दिखाया गया है आप उसको complete watch कीजिए उमीद करता हूँ कि आपको समझ में आ जाएगा कि मूर्ती में finishing के साथ और अच्छे से दिखने looking वाला style में आप परदा कैसे लगा सकते हैं तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं तो friends आपको एक मिट्टी का घोल तयार कर लेना है जो की सूती कप्रे से आप छान के तयार कर लोगे उसके बाद में आपको कील कांटों के भी जरूत पड़ेगी छोटे छोटे कील आप ले लीजे ताकि अपने मूर्टी में पुआल का जो structure बना है मिट्टी लगाया हुआ उसमें आप जगे जगे पर उसको टोंक के बिल्कुल ready कर दें ताकि परदा इधर उधर हिले नहीं और बिल्कुल finishing के साथ लग पाए झाल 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 फ्रेंड्स आपको ध्यान रखना है कि आपका जो पर्दा होना चीए वो सूती का ही होना चीए इससे काफी फिनिसिंग आती है झाल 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 तो फ्रेंड्स आपने देख लिया कि मूर्थी के बैक्राउंड में कैसे फिनिसिंग के साथ फर्दा लगाया जाता है तो आइटिंग आपको पता चल चुका होगा कि कैसे फिनिसिंग के साथ आप पर्दा अपनी मूर्थियों में लगा सकते हैं तो क्वाइज इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं किसी नेक्स वीडियो में यूसफुल टॉपिक लेकर आपके लिए तब तक के लिए हमारे चैनल को फॉलो कीजे और सब्सक्राइब करके रख लीजे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी